नमस्कार, मैं हूं अनुज मिश्रा और आप देख रहे हैं S P N nine news. 2019 का इलेक्शन की सुगबुगाहट तेज हो गई है और ऐसे में पार्टियां अपने अपने षड्यंत्र या यूं कहें कि दूसरों, दूसरी पार्टियों के प्रति योजनाएं बनाना शुरू कर दिया है, यानी कि रणनीति में काम करना शुरू होने लगा है। लोग अपनी वोटरों को किस तरीके से जुटाना है, किस तरीके से कहाँ कौन सा उम्मीदवार खड़ा करना है और कहाँ किस पार्टी की कहाँ कितनी पहुँच है, उन सारी चीज़ों का ऑब्जर्वेशन होने लगा है। जहाँ दिख रहा है कि यहाँ पार्टी का उम्मीदवार नहीं जीत पाएगा, जहाँ भय लग रहा है कि BJP से खतरा है, वहाँ गठबंधन की म्यादें शुरू हो चुकी हैं, उम्मीदें शुरू हो चुकी हैं। तो ऐसे में यूपी की अगर बात की जाए तो यूपी की सियासत में कुछ इस तरीके की सियासत नज़र आ रही है। कभी गठबंधन होता है तो कभी खबर आती है कि गठबंधन टूट गया है। हालांकि मतभेदों की खबरें सिलसिलेवार आती रहती हैं, लेकिन अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसको मैं आपके सामने उस खबर को बताऊंगा। मैं आपको बता बताना चाहता हूं कि अगर उत्तर प्रदेश के अंदर एक सर्वे किया गया, सर्वे के मुताबिक अगर हम वोटरों पर जाएंगे या फिर आने वाले चुनाव पर जाएंगे तो स्थिति जो है वो स्पष्ट नजर आएगी कि आखिर हो क्या रहा है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में सबसे ज़्यादा अगर उम्मीद लगाई जाती है तो वो BJP और बसपा, सपा और congress पर, क्योंकि ये पार्टियां जो हैं जो कहीं ना कहीं एक दूसरे को मात भी देंगी और एक दूसरे के प्रति कहीं ना कहीं फाइटिंग जो होगी 2019 के लिए, वो फाइट बहुत दिलचस्पी वाली होगी। तो ऐसे में अगर mayawati और अखिलेश यादव और congress राहुल गांधी अगर एक साथ यूपी के अंदर आते हैं, गठबंधन करते हैं, तो यकीनन तौर पर सर्वे में ये साफ चीज़ें आई है कि BJP को बहुत बड़ी मुसीबत झेलनी पड़ सकती है। लेकिन ऐसे में ये भी अगर आप देखेंगे कि जहां सपा पार्टी से शिवपाल यादव ने दूरियाँ बना ली हैं, अपनी खुद की पार्टी बना ली है और खुद की पार्टी के जरिए वो 2019 के चुनाव में चुनाव लड़ना चाहते हैं। और अगर शिवपाल यादव चुनाव लड़ते हैं 2019 में तो सब शिवपाल, हालांकि शिवपाल यादव सपा में थे, तो सपा के कुछ कार्यकर्ता जो है वो शिवपाल यादव के पास भी है, शिवपाल यादव की तरफ चले जाएंगे और वही कार्यकर्ता अपने क्षेत्रों से जो सपा में वोटर वोट करने वोट जाने वाला था वो अब शिवपाल यादव के उसमें आ जाएगा। तो अब यहाँ जब वोटों का बंटवारा होगा तो फायदा किसको होगा? BJP को होगा। अगर BJP को फायदा होता है तो यकीनन तौर पर आप देख सकते देख पाएंगे कि 2019 के लिए जो BJP की राह है, जो कठिनाई दिख रही है उनको कि सत्ता में असमंजस है कि सत्ता में वो आ पाएंगे कि नहीं आ पाएंगे। हालांकि रणनीतियां वो बना रहे हैं अपनी, BJP कार्यालय में रोज रणनीतियां बनती हैं, चुनाव प्रचार शुरू हो गए हैं, कार्यकर्ताओं को बूथ लेवल पर लगा दिया गया है कि किस तरीके से वोटरों को अपनी तरफ खींचना है। अब ऐसे में अगर अखिलेश की एम sp और mayawati की bsp और की महागठबंधन में घुसी राहुल की congress, तो यूपी में हो सकता है मोदी BJP का सफाया, यानी कि यूपी में मोदी का सफाया हो जाएगा। सर्वे यही कहता है। अब सर्वे में आप कई चीज़ों को आ, मिक्स किया गया है कि किन सर्वे में क्या-क्या उन्होंने आ, किस तरीके से सर्वे किया है और सर्वे में जनता की क्या राय है। आइए हम दिखाते हैं, बताते हैं इस रिपोर्ट के जरिए। 2019 लोकसभा चुनाव में अभी कुछ महीने का वक्त बाकी है, लेकिन चुनाव की आहट अभी से सुनाई देने लगी है। देश में इस समय तमाम मुद्दों को लेकर पक्ष विपक्ष एक दूसरे पर हमलावर हैं। मौजूदा समय में अगर लोकसभा चुनाव होते हैं तो उत्तर प्रदेश में सीटों का समीकरण किसे सत्ता की ओर ले जाएगा, यही जानने के लिए रिपब्लिक ने सी वोटर के साथ मिलकर सर्वे किया। सर्वे में पता चला कि अगर अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी, mayawati की बहुजन समाज पार्टी और राहुल गांधी की congress एक साथ मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो BJP को बड़ा नुकसान हो सकता है। सर्वे के मुताबिक यूपी की 80 लोकसभा सीटों को लेकर तीन स्थितियों पर नजर डालें तो पहली में अगर सपा बसपा का गठबंधन, इसमें congress शामिल नहीं है, हुआ तो गठबंधन को 42, एनडीए को 36 और यूपीए को दो सीटें मिल सकती हैं। दूसरी में अगर सपा बसपा और congress का गठबंधन होता है तो गठबंधन को छप्पन सीटें मिल सकती हैं और एनडीए को 24 सीटों पर संतोष करना पड़ सकता है। तीसरी स्थिति में अगर mayawati अकेले चुनाव लड़ने का मन बनाती हैं तो ऐसे में BJP फायदे में रहेगी। इस स्थिति में एनडीए को 70 सीटें, अन्य को 8 और यूपीए को दो सीटें मिल सकती हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक यह सर्वे अगस्त सितंबर में किया गया है। लोकसभा की 543 सीटों के लिए किए गए सर्वे में बत्तीस हजार पाँच सौ।
सैंतालीस लोगों की राय ली गई थी। बिहार, गुजरात, दिल्ली, असम, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश समेत कई राज्यों में कराए गए सर्वे में अलग अलग स्थिति निकलकर सामने आई है। बताते चलें कि पिछले लोकसभा चुनाव में एनडीए ने यूपी की 80 में से तिहत्तर सीटों पर कब्जा जमाया था। पाँच सीटें सपा को हासिल हुई थी और दो सीटें congress को मिली थी। बसपा का खाता भी नहीं खुल पाया था। तो ऐसे में साफ है कि अगर, हालांकि ऐसा दिख नहीं रहा है क्योंकि mayawati अपने ईगो में है, अपने जज्बे में है कि वो चाहती हैं कि मैं अकेले दम पर ही चुनाव जीत लूँगी और इस ऐसे में वो अपनी मनवाना चाहती हैं लेकिन दूसरी पार्टियों की नहीं मानना चाह रही हैं। और यही है कि गठबंधन में इसीलिए बिखराव आ रहा है। लेकिन सर्वे यही कहता है कि अगर ये तीनों पार्टी अगर आ जाती हैं तो फिर BJP का सफाया यूपी में हो सकता है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।